भारतीय बॉक्सर विजेंद्र सिंह ने एक बार फिर देश का नाम रोशन किया है। विजेंद्र सिंह ने प्रो बॉक्सिंग मैच के बड़े मुकाबले में चीन के बॉक्सर जुल्फिकार मेईमेईतियाली को बेहद नजदीकी अंतर से मात दी। इतना ही नहीं, इस मुकाबले को जीतकर विजेंदर ने एक साथ दो खिताब अपने नाम किए।
विजेंदर ने मुंबई में हुए बैटलग्राउंड एशिया फ़ाइट में चीन के ज़ुल्फिकार मेईमेईतियाली को हराकर अपने प्रोफेशनल करियर की लगातार नौवीं जीत हासिल की। वे जुल्फिकार से बेहद नज़दीकी मुकाबले में छियानवे तिरानवे, पंचानवे चौरानवे और पंचानवे चौरानवे अंकों से जीते। 10 राउंड के इस बाउट में विजेंदर ने यूनैनिमस डिसीजन से जीत हासिल की। इसी बीच विजेंदर के प्रशंसकों के लिए ये दोहरी खुशी का पल था, क्योंकि जहां एक तरफ वो Asia Pacific super middle weight का खिताब बचाने में सफल रहे, वहीं दूसरी तरफ उन्होंने WTO oriental super middle weight खिताब भी अपने नाम किया। विजेंदर को देखने के लिए अमिताभ बच्चन के साथ कई बॉलीवुड हस्तियां मौजूद थी। मुकाबले के बाद विजेंदर ने कहा कि उन्हें दसवें राउंड तक जाने की उम्मीद नहीं थी। उन्हें लगा था कि मुकाबला पाँच छः राउंड तक ही चलेगा, जिसकी वजह से वे अपनी रणनीति के अनुसार नहीं लड़ पाए। ओलंपिक में कांस्य पदक जीतने वाले विजेंदर ने इस मुकाबले को बेहद अहम बताया। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि चीन भारत की सीमा में घुसने की गलती ना करे। उन्होंने ये भी कहा कि वो ये बेल्ट जुल्फिकार को वापस कर शांति का संदेश देना चाहते हैं। DB Live की रिपोर्ट।